लीला बंसाली जी जो है रनवीर सिंग जो है दिपिका पडुक ने दिपिका पडुकोन और शाहिद भूत ही रिस्पेक्टेड लोग है राजबूद एक ऐसी कौम है जिस कौम के लिए हमें बहुत सारा रिस्पेक्ट है बहुत सारी इज़त है मैं खुद शात्रिया हूं मैं अंगलोर का हूं तो उसी कौम का हूं और बस यह डेफिनिटली कहूंगा कि 100% उनकी इंटेंशिन यह नहीं होगी कि वो किसी को दुख पहुँचाए या कुछ नेगेटिव करें एक मौका देना चाहिए जहां फिल्म देखाई जाए जहां वो फिल्म देखें और फिर डिसाइड करें कि एक ऐसी एक ऐसी फिल्म जो पेंटिंग की तरह बनाई गई है उसमें 100% मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ऐसा कुछ नहीं होगा जिससे लोगों को खराब लगे या बुरा लगे बल्के जैसे की अरनव ने कहा यह एक ऐसी फिल्म है जिसे देखकर हर राजपूत प्राउ ने कितनी बड़ी सैक्रवाइस की अपने अपने कौम के लिए और अपनी इज़त के लिए तो I think एक फिल्मेकर को मौका दिया जाना चाहिए उन एक्टरों को मौका देना चाहिए कोई कहीं बैट कर कह रहा है कि मुझे दिपिका का सर चाहिए हम कौन सी दुनिया में रह रह है कि हम कौन सी दुनिया में रह रह रहे हो भी एक और अथ है वह भी किसी की बेटी है किसी की बहन है किसी की दोस्त है तो I think बोलने से पहले भी हमें सोचना बहुत ही ज़रूरी है कि हम किसे दुख पहुचा रहे है और जैसे कि मैंने कहा दावर के साथ कह सकता हूँ कि ऐसा उचनी होगा फिल्म में जहां हमें शर्मिंदा होना पड़े हमारी शान है टाजपूत हमारी शान है देश की शान है तो हम क्यों हमारी इंडस्ट्री ऐसे कोई काम करेगी जिससे किसी और को दुख पहुचाएगा पहुचा है जाए और वैसे भी राजिस्तान के बारे में हमे तो आइठिंक पुलिटिकल न होते हुए हम अगर इसे देखेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा सेंसर बोड फिल्म देखे डिसाइड करेगी कि किसी को ठेज पहुंचा है या नहीं किसी कौम को हमारे कौम को ठेज पहुंचा है या नहीं या थिंक वह बहुत बहुत इंपर्टन और संसर बहुत बढ़ी बुमी का रहेगी इसमें लेकिन आइए थिंक संजे जी एक ऐसे इंसान है जो बोलते कम है शायद उन्हें आकर बोलना चाहिए था शायद वह उनकी गलती है लेकिन execution में, trust me, it will be only respect, respect and respect for that community that has done so much for the country, always, in the history also मुझे वो पता नहीं मैं इंटेगेट डीटेल में ट्रावल कर रहा हूं तो तो अगर बंद भी रहेगा तो वो एक silent एक प्रोटेस्ट मैं नहीं काऊंगा लेकिन एक silent request होगी कि एक मौका हमें जरूर दीजिएगा क्योंकि हम प्रोटेस्ट नहीं करते हैं हम आर्टेस्ट हैं हम दूसरों को एंटेटेन करने आए हूं बस